आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को Attestation और Apostille के बारे में जो भी पॉसिबल नॉलेज आपको चाहिए वो मैं आपको बताऊंगा। ओके, अब ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को, क्योंकि कुछ बातें ऐसे हैं अगर आपने फॉलो नहीं करा तो आपका Attestation कराया हुआ भी बेकार हो जाएगा। ठीक है, पहले मैं आपको अपडेट दे देता हूं कि अभी एम्बेसी में, जो कि दिल्ली में है, सऊदी एम्बेसी और कॉन्सुलेट में क्या अपडेट है। दिल्ली एम्बेसी, सऊदी का जो एम्बेसी है दिल्ली में, उसमें Attestation बंद है। मुंबई कॉन्सुलेट, कॉन्सुलेट में Attestation चालू है। ओके, अब Apostille जो है वो दोनों जगह हो रहा है। एंड ऑफ the day आपको मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का स्टिकर ही लगना है, वो चाहे वो दिल्ली से हो या मुंबई से हो, वो ऑनलाइन ही होता है। ठीक है, ये अपडेट है। अब मैं आपको बताता हूँ सबसे ज़रूरी बात, सऊदी का जो स्ट्रक्चर है कॉन्सुलेट और एम्बेसी का इंडिया में, वो दो पार्ट में बता हुआ है। कुछ जो एरियाज़ हैं उसको दिल्ली के अंदर में रखा गया है और कुछ एरियाज़ जो हैं वो डेक्कन एरिया मोस्टली जो है सेंट्रल और डेक्कन एरिया उसको मुंबई के अंदर में रखा हुआ है। अगर आपको, अगर आपका वीज़ा इनविटेशन में पोर्ट ऑफ एंट्री अगर दिल्ली मिशन लिखा हुआ है तो आपको आपका Documents attestation दिल्ली से ही करवाना है, नहीं तो दिल्ली VFS, Kolkata VFS, Lucknow VFS आपका डॉक्यूमेंट एक्सेप्ट नहीं करेगा अगर आप मुंबई से अटेस्टेड करवाए हुए डॉक्यूमेंट उनके पास ले जाएंगे। उसी तरह से अगर आपका मुंबई मिशन में अगर आपका पड़ता है और मुंबई मिशन आपके वीज़ा इनविटेशन में लिखा हुआ है तो आप अगर मान लीजिए दिल्ली से करवाएंगे तो आपका डॉक्यूमेंट मुंबई वाला एक्सेप्ट नहीं करेगा। ओके, फिलहाल तो दिल्ली में Attestation बंद है तो उसका तो कोई सवाल ही नहीं है, राइट। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा क्योंकि ऐसे बहुत सारे केसेस होते हैं और ये VFS वालों ने ईमेल भी करा है, मैं आपको डिस्प्ले कर दूंगा। अब बताता हूँ आपको मैं Attestation और Apostille का बारे में थोड़ा सा अंतर आपको बता देता हूँ। सऊदी के लिए, सऊदी में जो भी आपको प्रोसेस करना है, चाहे वीज़ा या work visa, family visit visa या जो भी चीज़ आपको प्रोसेस करने हैं, उसके लिए डॉक्यूमेंट को अटेस्टेड या फिर Apostille करवाना पड़ता है। दोनों में से एक कोई भी एक्सेप्टेबल है। ओके, पहले ये था कि Attestation ही करवाना रहता था, Apostille एक्सेप्टेबल नहीं था, लेकिन अब दोनों में से कोई भी एक्सेप्टेबल है। ओके, एक बार आपने करवा लिया तो उसका वैलिडिटी लाइफ टाइम रहता है, कभी भी वो काम आएगा, राइट। अगर आपका दिल्ली मिशन है तो दिल्ली में तो Attestation बंद है, तो आप Apostille करवा लीजिएगा। ओके, और Apostille जो है सिर्फ गवर्नमेंट इशूड डॉक्यूमेंट में ही होता है। अगर आपका डॉक्यूमेंट गवर्नमेंट इशूड नहीं है तो पहले आपको अपने स्टेट में, जिस स्टेट से वो डॉक्यूमेंट इशू है, उनका होम डिपार्टमेंट जो है, मंत्रालय जो होता है, वहाँ से Attestation करवाना पड़ेगा पहले, इसके बाद आपको Apostille करवाना पड़ेगा, नहीं तो Apostille नहीं होगा। जो गवर्नमेंट इशूड डॉक्यूमेंट है बस उसी का Apostille होता है, और Attestation किसी भी डॉक्यूमेंट्स का होता है। ओके, Attestation चाहे आपका जो मैरिज सर्टिफिकेट है गाजी के द्वारा इशू किया हो उसका भी होता है, रजिस्टर्ड मैरिज से होता है उसका भी होता है, कोई भी डॉक्यूमेंट होता है, ठीक है। अब ये दोनों में बस यही अंतर है कि Attestation करने के लिए आपको कॉन्सुलेट और एम्बेसी दोनों जगह से होता है, लेकिन जब आप अपोस्टाइल करवाते हैं तो उसमें ये तीन स्टेप्स में होता है। पहले आप करवाते हैं नोटरी, फिर एसडीएम का Attestation, फिर उसके ऊपर लगता है एक एमईए का स्टिकर। अब इसमें भी बहुत बड़ा एक र्यूमर्स बोल लो या फिर स्कैम चल रहा है, जिसके बारे में मैं आपको एडुकेट करूंगा कि कैसे आप उसको वेरीफाई कर सकते हैं। वीज़ा में भी चल रहा है और ये अपोस्टाइल में भी चल रहा है। ज़रूरी नहीं है कि जो भी स्टिकर लगा हुआ है वो वैलिड है, ऑथेंटिकेट है। आपका पास जब भी ये डॉक्यूमेंट आता है तो आप इसे ऑनलाइन वेरीफाई कर सकते हैं कि भाई मेरा डॉक्यूमेंट वेरी सही में उसका अपोस्टाइल हुआ या नहीं हुआ। इसको मैं आपको अलग वीडियो में दिखाऊंगा स्क्रीन शेयर करके कि कैसे आप इसको वैलिडेट कर सकते हैं। ऑनलाइन आपका डाटा अवेलेबल है, वैसा ही दिखाएगा जैसा आपके डॉक्यूमेंट्स में है डिटेल्स। ओके, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये दोनों जो डिफरेंसेस हैं, जो की पॉइंट्स हैं, डिफरेंस तो पूरा मैंने नहीं बताया, लेकिन जो की फैक्टर्स है जो आपको जानना ज़रूरी है वो मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको अपोस्टाइल करवाना है या फिर Attestation करवाना है तो आप डॉक्यूमेंट जब सबमिट करते हैं मुझे, तो उसके साथ आप पहले एक काम कीजिएगा, डॉक्यूमेंट भेज दीजिए। इसके बाद मैं उसे चेक करूंगा, वेरीफाई करूंगा, इसके बाद आपको बोलूँगा ठीक है it's acceptable. फिर आपको मैं एड्रेस दूंगा जिस पे आप उसे डिस्पैच कर दीजिए, और डिस्पैच करने के दो से तीन वर्किंग डेज बाद, फोर वर्किंग डेज के अंदर ही वो अपोस्टाइल हो जाता है। Attestation भी ऑलमोस्ट उतना ही देर लगता है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आप लोग अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.